Welcome to YouTube channel YRS Class में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि दोस्तों प्रश्नावली वन ई में प्रश्न नंबर पाँच तक इसके पहले के वीडियो में मैंने आप लोगों को अच्छे तरीके से पढ़ा दिया था। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आइए दोस्तों इस पूरे वीडियो में प्रश्न नंबर छः, प्रश्न नंबर सात और प्रश्न नंबर आठ प्रश्नावली वन ई के हम पढ़ने वाले हैं। अब दोस्तों प्रश्न नंबर छह आपके सामने कह रहा है, दर्शाइए कि या सिद्ध कीजिए या व्याख्या कीजिए रूट एक हजार उनतीस बटे एक सौ सैतालीस परिमेय है या अपरिमेय है। दोस्तों जो संख्या कड़ी में दिया गया है तो ये हमसे पूछ रहा है परिमेय है या अपरिमेय है। दोस्तों परिमेय अपरिमेय बताने के लिए जो संख्या दिया गया है उसको दोस्तों पहले हमें सरलतम रूप में व्यक्त करना होता है। अब दोस्तों यहां से लिखेंगे दिया है क्या दोस्तों, दिया है एक हजार उनतीस बटे दोस्तों क्या है एक सौ सैतालीस है। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से हम जो एक हजार उनतीस है इसका सबसे पहले हम अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते हैं। और दोस्तों ये करता केवल सात से है। दोस्तों सात इकन्नम सात, तो दोस्तों यहां से तीन बचा दो ये बत्तीस बनेगा। और दोस्तों सात चौक अट्ठाईस, चार बचा यहां से नौ ये उनचास बनेगा, तो सात सते दोस्तों क्या होगा उनचास होगा। और दोस्तों जो एक सौ सैंतालीस है यह एक दोस्तों अभाज्य संख्या है और दोस्तों एक सौ सैंतालीस जो होगा ये अपने आप से कटेगा। तो दोस्तों कहने का मतलब इतना ही है, जो एक हजार उनतीस है इसका जो अभाज्य गुणनखंड होता है वो दोस्तों होता है सात गुणे एक सौ सैंतालीस और दोस्तों बटे में खुद ही लिखा गया है एक सौ सैंतालीस। तो दोस्तों इस रूट के अंदर एक सौ सैंतालीस हर में है और वही संख्या सैंतालीस आपका अंश में है। तो दोस्तों ये कट गया और दोस्तों यहाँ से बचा क्या, केवल आपके पास रूट सात मिला। और दोस्तों रूट सात का तो वर्गमूल निकलता ही नहीं है। अगर दोस्तों रूट सात का वर्गमूल नहीं निकल पा रहा है तो दोस्तों रूट सात क्या होगा, एक आपकी अपरिमेय संख्या हो जाएगी। दोस्तों यहां से लिखेंगे जो कि जो कि एक अपरिमेय संख्या है। आशा करते हैं दोस्तों प्रश्नावली वन का प्रश्न नंबर छह अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों प्रश्न नंबर सात आपके सामने यहां से कह रहा है तीन बटे आठ की, तीन बटे आठ की दशमलव रूप में गणना कीजिए या व्यक्त कीजिए या दोस्तों कह सकता है निरूपित कीजिए। अब दोस्तों करते क्या है, यहां से हम लिखते हैं दिया है, दिया है तीन बटे आठ। अब दोस्तों करते क्या है, किसी भी परिमेय संख्या को दशमलव रूप में लाने के लिए हमें हर का भाग खंड दो की घात यन और पांच की घात यम के रूप का होना चाहिए। अब दोस्तों करते क्या है, जो आपका हर में आठ है, जब दोस्तों हम इसका अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते हैं, ये केवल दो से करता है तीन बार पे, बट दोस्तों इसमें तो हर में पांच तो आया नहीं। तो दोस्तों हमेशा जब दशमलव रूप पूछिएगा तो घात दोस्तों में बराबर करना पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ से पांच घात तीन से हम अंश में गुणा करेंगे और पांच घात दोस्तों तीन से हर में गुणा कर देंगे। और दोस्तों यहाँ से होगा तो तीन का दोस्तों ऐसे लिखेंगे और दोस्तों पांच का घन होता है, अर्थात जब पांच को तीन बार गुणा करते हैं, पांच गुणे पांच गुणे पांच, अर्थात दोस्तों पांच का जो घन होता है वह लिखते हैं पांच गुणे पांच गुणे पांच, अर्थात दोस्तों होता है एक सौ पच्चीस होता है। तो दोस्तों कहने का मतलब इतना है, पांच का घन एक सौ पच्चीस होता है। और दोस्तों बटे में क्या होगा, दो और पांच आधार है, घात दोस्तों तीन दोनों पर है। अगर दोस्तों गुणे में आधार अलग अलग है, घात बराबर है, तब दोस्तों आधार का आपस में गुणा किया जाता है। तो दोस्तों दो पंचे दस हो जाएगा और दोस्तों इसकी घात कितना है, तीन दिया है दोनों का। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से 125 तीन दोस्तों होता है कितना, 375 होता है। बटे में दोस्तों क्या होगा, जब 10 का घात तीन का दोस्तों मतलब होता है 10 की घात तीन बराबर 10 गुणे 10 गुणे 10, अर्थात दोस्तों 10 को लिखना है तीन बार। और दोस्तों यहाँ से 10 दहम सौ, सौ दहम दोस्तों होता है एक हजार। दोस्तों कहने का मतलब इतना है, पांच का घन 125 होता है और 10 का घन 1000 होता है। तो दोस्तों बटे में क्या होगा आपका 1000 हो जाएगा। अब दोस्तों ध्यान से बताइएगा, हर में अगर तीन जीरो है तब दोस्तों दशमलव के बाद केवल दोस्तों तीन अंक ही होना चाहिए, जो कि तीन सात पांच, यह दोस्तों दशमलव के बाद तीन अंक आ गया। यानी दोस्तों जब 375 में हम 1000 से भाग करेंगे तब दोस्तों इसका उत्तर आ जाता है तीन दशमलव तीन सात पांच। यही दोस्तों प्रश्नावली वन ए का प्रश्न नंबर सात का आंसर हो गया। आशा करते हैं दोस्तों प्रश्नावली वन ई का प्रश्न नंबर छह और प्रश्न नंबर सात इसे अच्छे तरीके से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सेम सवाल नंबर दोस्तों आठवां सवाल प्रश्न नंबर सात की तरह सेम है। अब दोस्तों प्रश्न नंबर आठवां आपके सामने यहां से कह रहा है, दशमलव के कितने स्थानों के बाद छह बटे बारह सौ पचास का दशमलव प्रसार शांत होगा। अब दोस्तों करते क्या है यहाँ से, जिस प्रकार से सवाल नंबर सात लगाए हैं, ठीक इसी प्रकार हम प्रश्नावली वन का प्रश्न नंबर आठ को भी हल करेंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं आज आप इस पूरे वीडियो को अंत तक ज़रूर बने रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ से लिखेंगे, दिया है दिया है छह बटे बारह सौ पचास। अब दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले जो हर की संख्या अर्थात बारह सौ पचास लिखा है, इसका दोस्तों हमें करना पड़ता है अभाज गुणनखंड। और दोस्तों आपको यह पता होना चाहिए जो आपका 1250 है, दो से कटेगा एक बार पे, और दोस्तों ये करता है पाँच से चार बार पे। पाँच की घात दोस्तों क्या होगा चाहे दोस्तों जो 1250 है, दो से कटेगा पहले, फिर उसके बाद दोस्तों पाँच से कटता है चार बार पे। अब दोस्तों ध्यान से बताइएगा, दो की घात यहाँ पर एक है, जैसे कि पाँच की घात यहाँ पर चार है। हमेशा दोस्तों जब बिना भाग किए दशमलव रूप पूछेगा, तब दो और पाँच की घात दोस्तों बराबर करना पड़ेगा। तो दोस्तों दो की घात एक यहाँ पर है, अगर हम दो की घात दोस्तों तीन से गुणा कर दें तो दोस्तों गुणे में आधार समान होने पर घातें तीन एक दोस्तों चार हो जाएगा। तो दोस्तों दो की घात चार गुणे पाँच की घात चार, तो दोस्तों दो की घात तीन से दोस्तों हम अंश में भी गुणा करेंगे ताकि मान में कोई परिवर्तन ना हो। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से लिखेंगे छह गुणे, और दोस्तों दो का घन होता है आठ हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ से क्या होगा, दो को इसे लिखेंगे, गुणे में आधार समान होने पर घातें जुड़ जाते हैं, अर्थात दोस्तों तीन और एक जुड़ करके दोस्तों चार हो गया, और दोस्तों यहाँ से पाँच की घात दोस्तों चार हो गया। अब दोस्तों करते क्या है, यहाँ से छह का गुण आठ में कर देते हैं दोस्तों, छह अठे अड़तालीस हो जाता है। और दोस्तों अभी मैंने आपको बताया था, यदि गुणे में आधार अलग अलग हो, घात बराबर हो, तब फ्रेंड आधार का आपस में गुणा कर दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों घात कहते हैं जो संख्या ऊपर होगा, आधार जिस संख्या पर घात लगता है वह संख्या आपका आधार कहलाता है। दोस्तों आधार के पाँच और चार है, घात दोस्तों चार और आपका चार है, आधार अलग अलग है, घात बराबर है, इसलिए आधार का हम गुणा करेंगे। दो, दो दोस्तों दो पंचे क्या होगा आपका, दस की घात दोस्तों यहाँ से चार हो गया। अब फ्रेंड करते क्या है, यहाँ से लिखेंगे एक बार और अड़तालीस बटे दोस्तों दस घात चार का मतलब होता है दस हजार। कितना दोस्तों होगा आपका, दस हजार हो जाएगा यहाँ से।
अब दोस्तों करते क्या है, आपको ये पता होना चाहिए, अगर दोस्तों हर में चार जीरो है तब दोस्तों दशमलव के बाद केवल चार अंक ही होना चाहिए। अब दोस्तों दो अंकों पर दिया है चार और आठ, दोस्तों पहले हम दो जीरो मान लेंगे तब दशमलव को लगाएंगे। क्योंकि दोस्तों हमें दशमलव के बाद चार अंक ही लाना है, क्योंकि हर में चार ही जीरो है। अगर दोस्तों हर में चार जीरो है तब दोस्तों दशमलव के बाद चार ही अंक होना चाहिए। अगर हर में तीन जीरो होगा तब दोस्तों तब दोस्तों दशमलव के बाद तीन अंक ही होना चाहिए। तो दोस्तों आशा करते हैं प्रश्नावली वन ए का प्रश्न नंबर छह, सात और आठ इस पूरे वीडियो में मैंने आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा भी दिया। और दोस्तों और ये हम आशा करते हैं आप इस पूरे वीडियो को अंत तक जरूर बने रहेंगे। और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल YRS Class को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इसे आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें। और दोस्तों कमेंट करना ना भूलें, ताकि हमें ये हमें ये पता चले कि आप लोगों को ये पूरा प्रश्न वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.